Vedanta Limited के अंदर दोस्तों मैंने जो आपको टारगेट दिया था 190 लेवल का टारगेट अचीव हो चुका है दोस्तों, और मैं सभी को सजेस्ट कर रहा हूं कि वेदांता से थोड़ा दूर रहिए और अभी के लिए वेदांता में ट्रेड मत करिए, क्योंकि अभी ये लो लेवल पे ट्रेड कर रहा है और इस लो लेवल पे स्टॉक स्लो मूवमेंट पकड़ेगा। तो मैं आपको जो लेवल्स बताए वो तो अचीव हो चुके हैं, तो इसमें मैं होल्डिंग रखने की सजेशन नहीं दे रहा हूँ, आप एग्जिट करके चलिए। जो रिसेंटली स्टॉक के अंदर बाई कर रहे हैं तो स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ स्ट्रैटेजी कहाँ पे मेंटेन करना है आप सभी को मैं बता दूंगा। और सभी के दिमाग में एक ही कंफ्यूजन है कि what to do, Vedanta के अंदर अब हम लोग क्या करें, करें तो बाई करें या सेल करें, होल्ड करें। ज़्यादातर सभी को कुछ ना कुछ सॉल्यूशन चाहिए वेदांता पे। तो मैं आज के वीडियो में आप सभी को कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए डिटेली बताता हूँ कि क्यों आपको वेदांता में होल्ड नहीं करना चाहिए, दूसरा और एग्जिट क्यों करा रहा हूँ ये भी बताता हूँ, क्योंकि हमारे टारगेट अचीव हो चुके हैं। अगर आप M A C D R S भी देखेंगे तो बहुत ऊपर लेवल पे नीचे जाने के लिए रेडी हैं दोस्तों। किधर से भी देखेंगे तो वेदांता में ज़्यादातर नेगेटिव पॉइंट्स है और इस नेगेटिव पॉइंट में भी हमें बाइंग मिल सकता है दोस्तों। तो वो बाइंग भी किधर है आज के वीडियो में ही बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Vedanta Limited. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। वेदांता का अगर आप वनडे का कैंडल चार्ट निकाल के देखेंगे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का, तो आप आरएसआई देखिए अबव 60 ट्रेड कर रहा है। एमएसीडी देखिए जो एक्चुअल इसका वैल्यू है उसके नीचे अंडरगो ट्रेड करता हुआ क्लब होने के चांसेस है। क्लब होने के चांसेस इसीलिए है कि स्टॉक रिवर्सल जाकर बाउंस बैक करने की कोशिश करेगा। अगर क्लब होके ज़्यादा नेगेटिव जाने लगा तो भी हमें प्रॉब्लम है, यानी इसे भी ब्रेक करता हुआ, ये जो आपको मैंने लाइन ड्रॉ किया है दिख रहा है, इसे भी ब्रेक करता हुआ स्टॉक अगर नीचे जाएगा तो बाउंस बैक आपको 160 लेवल पे देखने को मिलेगी दोस्तों, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको 190 बता रहा था, स्टॉक 190 पॉइंट कुछ 35 या 25 आके गया, 190 पे हमारा लेवल अचीव हो गया है। और एक बात दोस्तों, जो स्टॉक के अंदर इसने शॉर्ट टर्म टारगेट्स में न्यू हाई बताया था, इसे और एक लेवल के लिए और एक हाई बताना था और स्टॉक ने उसके नज़दीक जाके थोड़ा सा रिकवरी लिया है। अगर स्टॉक चाह रहा है तो दो तरीके के लेवल से बाउंस बैक कर सकता है। तो वो दो तरीके के लेवल के बाउंस बैक कौन से, तो आप डिटेल ही देखिए, आप डिटेल जो इधर ब्रेकआउट है उधर से ही स्टॉक के अंदर हमें बाउंस बैक देखने को मिला, ठीक है। तो अब इधर से जो बाउंस बैक होगा होगा तो अगर इस लेवल से होगा, क्योंकि इधर हमारा ब्रेकआउट लेवल है, अगर होगा तो फिर से नीचे आके इस लेवल से होगा, पर इस दोनों के अंदर मेंटेन करने वाली बात यह है कि स्टॉक के अंदर आरएसआई ऊपर लेवल पे, यानी मैक्सिमम से मैक्सिमम बाउंस बैक भी अगर हम लोग देखेंगे तो हमें 165 या 160 लेवल से ही देखने को मिलेगा दोस्तों। इसीलिए मैं आप सभी को बताने वाला एक ही बात है, वो है कि वेदांता के अंदर अभी के लिए ट्रेड मत करिए। अगर आप अभी के लिए रुके हैं, जो भी नहीं पता होकर ऊपर लेवल पे बाई कर रहे हैं दोस्तों 165 पे और 120 के लेवल पे आप एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चल सकते हैं, क्योंकि अगर एमएसीडी देखेंगे तो एमएसीडी नीचे लेवल पे जाता हुआ किधर भी क्लब होके ऊपर जाएगा तो ही हमें इसके अंदर प्रॉफिट फिर से देखने को मिलेगा, पर जब तक हमें इसके अंदर प्रॉफिट देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप इसके स्टॉक में फिर से फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं 170 पे फ्रेश बाइंग कर कर 140 पे एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर सकते हैं। जो भी नहीं पता होकर स्टॉक में एंट्री लिए हैं दोस्तों, ये दो लेवल है एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
ट्वेल्थ फरवरी 2021 फ्राइडे वेदांता का क्लोजिंग है 182.35 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फिफ्टींथ फरवरी 2021 मंडे के लिए। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको लाइव मार्केट में डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, इंट्राडे स्ट्रेटेजी में प्रॉब्लम हो रहा है, अगर आप कोई भी स्टॉक के अंदर अटके हुए हैं, फंसे हुए हैं, तो दोस्तों आपका अपना hyper trade SB Instagram page है ही है, आप उसके अंदर मुझे डीएम कर दीजिए।